बल्रामपुर जिले के महेवा ग्राम पंचायत में सिसी सड़क बनाने के नाम पर अग्रिम राश्वी का आरहन करने आठ महीने बाद महज आठ ट्रिप बालू गिरा कर छोड़ दिया गया वाडर अफ नगर जन्तवत पंचायत का ये पूरा मामला है अब इते बालू गिर के हमारे देश को आजाद हुए 76 साल हो गए लिकिन कई चीजों में हमको अभी आजादी नहीं मिली जैसे के सरकारी दफ्तरों में दुश्वारियां प्रेशानियां बद इंतजामियां हमने आजादी की जंग इसलिए लड़ी थी ताके हमारी आने वाली पीडियों की जिन्दगी आसान हो सके ना कि इसलिए कि वो जगा जगा पर सरकारी दफ्तरों में धके खाएं प्रिशानियों का सामना करना पड़े शीदियाजम सरदार भगत सिंग जी के सपनों को साकार करने के लिए पंजाब सरकार ने फैसला किया है कि पंजाब के लोगों को अब सरकारी दफ्तरों के चक्र नहीं लगाने पड़ेंगे बलके सरकारी दफ्तर खुद चलके लोगों के घर पर आएं अब सरकारी दफ्तरों के चक्कर काटने की जरूरत नहीं, बस डाइल करें 1076 और सरकारी सुविधाएं अपने घर पर ही पाएं. पंजाब की भगवंत मान सरकार आप के द्वार. तो पैसा निकला है तो हम लोग थोड़ी जान रहे हैं. ऐसा सरपंच बन गया है कि उसका मतलब गांव गली से कोई लेना देना नहीं है. कोई भी कोई महेवा के अंदर कोई भी सरपंच बना है. इस गांव का कुछ वहीं नहीं रहा है. रविंद्र पटेल के घर से लेकर महुआरी पारा तक सिसी रोड निर्मान के लिए 5 लाख रुपे की स्विकृति प्रदान की गई थी. लेकिन काम नहीं हुआ. पंचायत के सचीव और सरपंच की मिली भगत से मार्च 2023 में अग्रिम राश्वी के नाम पर 2 लाख रुपे का आरहण कर लिया गया है. ग्रामिडों ने पंदरबाट का आरुप लगाया है. वहीं गाउं के सरपंच पदी का कहना है कि सीसी रोड निर्मान के नाम पर अग्रिम राश्वी का आहरण किया गया था. लेकिन चुनाओ के व्यस्तता के कारण सड़कर निर्मान नहीं हो पाया अग्रिम राशी माटेरियल भुक्तान के लिए प्रस्तावित किया जाता है क्योंकि कोई भी आज का लवेल्ड जो भी है सामान ले देता है तो हम लोग भी कारें नहीं किया जाने को लेकर अब जन्पद पंचायत के CEO ने ज्वांच के बाद कारवाई की बात कही है आपके द्वारा मेरे संग्यान में लाया जा रहा है मैं इसका देख करके जांच करवा करके उत्तरदाई बेक्ती के उपर करवाई करूँगा देखना होगा कि मामले में आरोप सामने आने के बाद कब तक कारवाई हुपाती है पंचाब के सुटीवी के लिए संजीव सिंग की रिपोर्ट हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद